Hello friends, welcome to the big news series of civilstap. कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम अपने बिग न्यूज़ में बात करेंगे महाबली फ्रॉग के बारे में। थोड़ा इंटरेस्टिंग सा नाम है, ठीक है। बेसिकली इसको पर्पल फ्रॉग भी कहा जाता है और ये महाबली फ्रॉग इसका नाम क्यों पड़ा, इसके रिलेटेड भी हम जानेंगे कि क्यों इसको महाबली फ्रॉग बोला जाता है और क्यों हम इसके लिए पढ़ रहे हैं, इस महाबली फ्रॉग के बारे में पढ़ रहे हैं, वो भी समझने की कोशिश करते हैं। ऑलराइट, तो एनवायरनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये आपके लिए रहेगी, प्रीलिम्स के लिए स्पेसिफिकली। चलिए, तो सबसे पहले तो न्यूज़ क्यों है, क्योंकि केरला में अभी एक जो एक तरह से आप कह सकते हो रिक्वेस्ट सबमिट की गई है कि केरला में महाबली फ्रॉग को केरला का ऑफिशियल एम्फीबियन जो है वो डिक्लेयर किया जाए। हालांकि केरला गवर्नमेंट ने अभी इसको कंसिडरेशन के लिए लिया है, लेकिन अभी तक इसको फाइनली ऑफिशियल एम्फीबियन नहीं डिक्लेयर किया गया है। टिल टुडे अभी तक इसको नहीं डिक्लेयर किया गया है। आने वाले दिनों में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसको केरला's ऑफिशियल एम्फीबियन डिक्लेयर कर दें या क्या पता ना भी करें, ठीक है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन फिर भी हमारे लिए अब ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम इस पर्टिकुलर फ्रॉग के बारे में थोड़ा सा पढ़ लें, क्योंकि प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है। चलिए, तो अगर अब हम इस प्री पर्पल फ्रॉग की बात करते हैं, जिसको आप महाबली फ्रॉग भी बोलते हैं, तो ये one of the rare frog species है और ये एंडेमिक है वेस्टर्न घाट्स में। ऑलराइट, एंडेमिक आप सब जानते हैं एंडेमिक का क्या मीनिंग होता है कि ये जो पर्टिकुलर स्पीशीज ऑफ फ्रॉग है ये आपको वेस्टर्न घाट्स में ही मिलती है। ऑलराइट, और ये माना जाता है कि केरला के जो ऑफिशियल्स हैं वो इसको जल्द ही ऑफिशियल एम्फीबियन डिक्लेयर भी कर देंगे। अब ये पर्पल फ्रॉग जो है इसको पिगनोज फ्रॉग से भी कहा जाता है because of the type of nose that this particular frog has. Alright, उसके अलावा अगर आप पर्पल फ्रॉग की एक स्पेशलिटी देखें तो ये जो फ्रॉग है it remains underground for most of the year, ठीक है, ये सिर्फ एक लिमिटेड टाइम के लिए ग्राउंड के ऊपर आते हैं। ऑलराइट, और ज़्यादातर ये आपको केरला के वेस्टर्न घाट्स में मिलेंगे। अब जो एस डी बीजू हैं जिन्होंने इस फ्रॉग को सबसे पहले डिस्कवर किया था आज से दो साल पहले, उन्होंने इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में इसको जो है डिस्कवर किया था और उन्होंने ये कहा था कि ये एक ऐसी अकेली फ्रॉग स्पीशीज है और उसी के साथ साथ एक यूनिक एम्फीबियन भी है। अब देखो देखो यहाँ पर आपसे कोई ये नाम नहीं पूछने वाला कि किसने डिस्कवर किया था, फिर भी एक एडिशनल फैक्ट यहाँ पर आपको जो है मिल जाता है। अब अगर हम बात करें इसकी साइंटिफिक नेमिंग की, तो नेसिका बेट्रोचस सह्याद्रिनेसिस, ठीक है, सहा ये बेसिकली अगर आप देखोगे जो भी आपकी सह्याद्रीज में स्पीशीज डिस्कवर होती हैं उनके साइंटिफिक नेम में ये होता ही होता है, तो ये इसका साइंटिफिक नेम है। और अगर हम आईयूसीएन रेड लिस्ट की बात करें तो ये एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है। अगेन ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आईयूसीएन स्टेटस पे हमेशा आप जो है क्वेश्चंस आपको प्रीलिम में देखने को मिलते हैं। ऑलराइट, और ये आईयूसीएन की लिस्ट में थ्रेटेंड स्पीशीज या एंडेंजर्ड स्पीशीज क्यों है, ये उस लिस्ट में क्यों आती है? Because of the extent of occurrence is less than 5000 kilometre. Alright, एक आईयूसीएन का ये भी क्राइटेरिया है कि एक्सटेंट ऑफ अकरेंस क्या है। अब ये जो स्पीशीज है इसका जो एरिया कवरेज है वो लेस देन 5000 किलोमीटर्स है, इसी वजह से इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। और अगर आप देखेंगे तो ज़्यादातर जो ये फ्रॉग्स हैं ये आपको सिर्फ पाँच ऐसी लोकेशंस हैं जहाँ पर इनकी कंसंट्रेशन मिलेगी, पॉपुलेशन कंसंट्रेशन मिलेगी, और वहाँ पर भी इनकी पॉपुलेशन जो है कंटिन्यूअसली डिक्लाइन कर रही है because of the declining quality of the habitat in the Cardamom Hills, जहां पर ये आपको मेनली मिलती हैं। ऑलराइट, पर्पल फ्रॉग के कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स समझने की कोशिश करते हैं। अब जो आपका वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है उन्होंने बोला है कि पर्पल फ्रॉग जो है it has been acknowledged by biogeographers all over the world as the rarest kind and a once in a century find. Alright, तो यहाँ से इसकी इंपॉर्टेंस का थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाता है, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर फ्रॉग स्पीशीज है इसकी ब्लॉटेड बॉडी होती है, शॉर्ट स्टाउट लिम्स होते हैं और डार्क पर्पल टू ग्रेइश ये कलर के अंदर होती है। फीचर्स हैं बेसिकली ये अराउंड सेवन सेंटीमीटर्स जो है इनका साइज होता है, स्मॉल हेड होता है, बॉडी लेंथ के कंपैरिजन में अगर आप देखो हेड जो है जनरली स्मॉल होता है और पॉइंटेड स्नॉट होता है। It's short and muscular fore limbs with hard palms help it to burrow underground. इसी की वजह से ये अंडरग्राउंड जो है खुदाई कर कर अंडरग्राउंड अपना नेस्ट बनाती है और ये वहीं पर ज्यादातर जो है रहती है, बहुत कम समय के लिए ये ऊपर आती है। अब अगर आप बाकी फ्रॉग्स के मुकाबले देखो तो बाकी फ्रॉग्स के मुकाबले ये जो पर्टिकुलर फ्रॉग है इसके शॉर्ट हिंड लेग्स, लेग्स होते हैं, जिसकी वजह से this particular species is not able to leap. ठीक है, जैसे फ्रॉग्स जंप करते हैं ये वो चीज नहीं कर पाती, और अगर इन्हें डिस्टेंस कवर करना होता है then they take in that case long strides. Alright, okay, और ये जो पर्टिकुलर स्पीशीज है it depends on the sense of smell to hunt out soil termites underground. ठीक है, तो सेंस के थ्रू, स्मेल के थ्रू जो है ये हंटिंग करती है टर्माइट्स की। अब इसको महाबली फ्रॉग क्यों कहा गया है, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। तो देखो, सबसे पहले जो ये प्रपोजल है इस पर्पल फ्रॉग को as Kerala's amphibian animal declare करने का, ये पर्पस सबमिट किया था फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को संदीप दास ने। ठीक है, basically Sandeep Das is a scientist who who does research on the frogs. Okay, Kerala forest research institute में दास जो है ये जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ लंदन के भी फेलो हैं और इन्होंने ही इन इस पर्टिकुलर फ्रॉग को नाम दिया है महाबली फ्रॉग। और इसके पीछे ये स्टोरी है क्योंकि ये जो पर्टिकुलर फ्रॉग है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये अंडरग्राउंड रहती है और सिर्फ एक दिन के लिए ऊपर आती है, एक दिन के लिए ग्राउंड के ऊपर आती है। Like the Kerala's mythological king Mahabali who was banished to the underworld and given permission to meet his subjects in Kerala during Thiruvonam day of Malayalam month of Chingam, ठीक है। तो ये एक बेसिकली एंशिएंट स्टोरी है, माइथोलॉजिकल स्टोरी है। केरला में माइथो, एक माइथोलॉजिकल किंग थे महाबली, जिनको ये पनिशमेंट मिली थी कि आपको जमीन के नीचे ही अंडर वर्ल्ड में ही रहना और सिर्फ आप एक दिन के लिए जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं आपके किंगडम के उनसे मिलने के लिए आ सकते हो। And similarly this frog also comes once in a while, और ठीक है, और इसी वजह से इसका नाम जो है महाबली फ्रॉग यहाँ पर रखा गया। ऑलराइट, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे आपके पर्पल फ्रॉग से रिलेटेड। लेकिन मैं फिर से यहाँ पर एक बात रिपीट कर दूं कि इसको अभी तक नहीं डिक्लेयर किया है टिल टुडे, जब हम ये वीडियो आपको दे रहे हैं तब तक नहीं डिक्लेयर किया है, आने वाले समय में पर हम न्यूज में ये चीज देख सकते हैं, लेकिन बाकी के जो फैक्ट्स हैं वो हमारे लिए यहाँ पर सेम ही रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, आई होप आप लोगों को मजा आया होगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। अगर आप और कोई इंक्वायरी करना चाहते हैं तो कॉल कर सकते हैं 8146207241 पर, या फिर मेल कर सकते हैं hello at the rate civil stop dot com पर। कोर्सेज को एक्सप्लोर करने के लिए W W W dot courses dot civil stap dot com पर जाना मत भूलिएगा। और इस वीडियो का पीडीएफ भी आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में रहेगा। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में एक और बिग न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए all the best and bye bye.